देखिए, Twitter के फॉर्मर सीईओ Jack Dorsey, आपको पता होगा जब तक elon musk ने Twitter को नहीं खरीदा था उससे पहले Jack Dorsey ही Twitter के सीईओ थे। BJP government, Narendra Modi led BJP government पे एक बहुत ही गंभीर आरोप लगा दिया है। कल शाम की बात है, जब 12 जून 2023 को यानी कि कल Twitter के फॉर्मर सीईओ Jack Dorsey से ब्रेकिंग पॉइंट यूट्यूब चैनल नाम के एक यूट्यूब चैनल पर इंटरव्यू देते हुए वहां के एक संवाददाता ने पूछा Jack Dorsey से कि आपके पूरे टेन्योर के दौरान जब आप Twitter के सीईओ थे, आप पे क्या फॉरेन गवर्नमेंट का किसी भी प्रकार का प्रेशर क्रिएट नहीं होता था? क्या उनकी डिमांड्स आपके पास नहीं आती थी कि कुछ एंटी गवर्नमेंट ट्वीट्स को आप डिलीट कर दो या उन अकाउंट को डीएक्टिवेट कर दो, तो आपके ऊपर क्या इस प्रकार का दबाव, प्रेशर क्रिएट गवर्नमेंट यानी सरकारों के द्वारा क्रिएट नहीं होता था? तो जब संवाददाता के इस क्वेश्चन का रिप्लाई Jack Dorsey ने किया तो उन्होंने इस बात को बोला कि हमारे कार्यकाल के दौरान बिल्कुल ऐसा हुआ है कि सरकारों ने हमारे ऊपर प्रेशर यानी कि दबाव क्रिएट कराए और उन्होंने विशेष रूप से भारतीय सरकार को इस समय कोट किया, उन्होंने भारतीय सरकार का उदाहरण दिया। 2020-21 के समय जब देश में कोरोना चल रहा था और जब भारत में फॉर्मर फार्मर प्रोटेस्ट चल रहे थे, किसानों के आंदोलन चल रहे थे, आपको पता होगा तीन कानून भारत में आए थे जिसको किसान विरोधी बताया जा रहा था और पूरे देश में खासकर पंजाब में उसके खिलाफ विद्रोह चल रहा था। तो फार्मर प्रोटेस्ट के दौरान Jack Dorsey ने कहा कि हमारे ऊपर भारत की सरकार के द्वारा काफी प्रेशर को क्रिएट करा गया, यहां तक कि ट्वीट्स को डिलीट और अकाउंट को डीएक्टिवेट करने की बात और डिमांड भारतीय सरकार ने कही और यह चेतावनी तक दे दी थी कि अगर हमने उन ट्वीट्स को या अकाउंट्स को हटाया नहीं तो हमारे ऑफिसेस के ऊपर हमले करा दिए जाएंगे और Twitter को इंडिया पे बैन करा दिया जाएगा। वर्ल्ड की सबसे बड़ी democracy, दुनिया की सबसे बड़ी democracy जिसको मदर ऑफ democracy भी कहा जाता है। बाय the way, जब से Jack Dorsey ने स्टेटमेंट दिया है Twitter पे, twitter india के साथ साथ Jack Dorsey के साथ साथ मदर ऑफ democracy हैशटैग भी बड़ा वायरल हो रहा है, क्योंकि ये जो इल्जाम लगाया है कि प्रोटेस्ट को बंद कराने की कोशिश Twitter पे उसकी वायरलिटी ना हो, Twitter पे वो ज्यादा आंख ना पकड़े, इसकी डिमांड भारतीय सरकार ने करी थी। यह आरोप अपने आप में बड़ा संदिग्ध आरोप है। जब से आरोप लगा उसके बाद भारतीय सरकार की प्रतिक्रिया भी आना काफी लाजमी थी।
कुछ ही समय बाद भारत की जो आईटी मिनिस्टर है, जिनका नाम राजीव चंद्रशेखर है, उन्होंने Twitter पे ही इस बात का रिप्लाई देते हुए कहा कि Jack dorsey के पूरे कार्यकाल के दौरान, खासकर 2020 से 2022 के दौरान, काफी बार Twitter ने इंडियन लॉज के साथ नॉन कंप्लायंस किया, काफी बार भारतीय आईटी कानूनों की धज्जियाँ उड़ाई और Jack dorsey भारत की सरकार पे इल्जाम लगा रहे हैं। दरअसल इल्जाम तो हमें Twitter पे लगाना चाहिए कि उन्होंने भारतीय लॉ के साथ भारतीय कानूनों को कंप्लाई नहीं किया। इस प्रकार का आरोप जब Jack dorsey का स्टेटमेंट आया तो भारत के आईटी मिनिस्टर राजीव चंद्रशेखर ने दिया है। अब इस मुद्दे को हमारे लिए समझना जरूरी हो जाता है एक आम भारतीय होने के रूप में भी, क्योंकि हम इस मुद्दे की बात कर रहे हैं जो लोकतंत्र से जुड़ा हुआ है। आपने काफी बार देखा होगा कि भारत में freedom of speech and expression की बात कर लो, या भारत में आप democracy की रैंकिंग की बात कर लो, प्रेस की फ्रीडम की रैंकिंग की बात कर लो, इन सभी रैंकिंग्स में भारत बॉटम कंट्रीज में रहता है। और आप लोगों को मैं एक और बात बता दूं कि Twitter बाय एनुअली, यानी कि हर वर्ष में दो बार Twitter ट्रांसपेरेंसी रिपोर्ट करके एक रिपोर्ट भी प्रकाशित करता है। ध्यान से सुनिए, Twitter ट्रांसपेरेंसी रिपोर्ट। अब ये Twitter ट्रांसपेरेंसी रिपोर्ट अपने आप में एक अलग आयाम देती है चीजों को समझने का। वर्ल्ड फ्रीडम इंडेक्स वगैरह जो प्रेस का इंडेक्स आता है, freedom of speech and expression की जो बातें होती हैं उसमें वो एक डिफरेंट सिनेरियो को बताती है, लेकिन Twitter ट्रांसपेरेंसी रिपोर्ट जिसका ट्वेंटी फर्स्ट एडिशन अप्रैल 2023 में प्रकाशित हुआ, उस रिपोर्ट में इंडिया को टॉप पे बताया गया है। अब ये Twitter ट्रांसपेरेंसी रिपोर्ट में होता क्या है, इंडिया को टॉप में बताया गया है Twitter ट्रांसपेरेंसी रिपोर्ट में। बेसिकली इस रिपोर्ट में ऐसे आंकड़ों को, ऐसे नंबर्स को काउंट किया जाता है जो किसी सरकार के द्वारा Twitter से डिमांड की जाती है छह महीने के पीरियड के अंदर। जैसे Twitter ट्रांसपेरेंसी रिपोर्ट में जो डेटा है वो जनवरी 2022 से जून 2022 तक का कवर्ड है। तो उस पीरियड के दौरान, उन छह महीनों के दौरान भारत की सरकार के द्वारा लगभग 53,000 बार लीगल डिमांड रखी गई थी कुछ ट्वीट्स को डिलीट करने के लिए और कुछ अकाउंट को हटाने के लिए। तिरपन हजार बार इंडियन गवर्नमेंट ने Twitter से डिमांड रखी कि आप या तो ये ट्वीट हटा दो या इस अकाउंट को डिलीट कर दो। ये सबसे ज्यादा थी वर्ल्ड में, किसी दूसरे देश ने इतनी डिमांड नहीं करी थी Twitter से किसी ट्वीट को हटाने के लिए। ऐसा Twitter ट्रांसपेरेंसी रिपोर्ट 2023 में है जो कि Jack dorsey के बाद पब्लिश हुई है।
तो ये तो बड़े सवाल खड़े कर देता है भारतीय लोकतंत्र पे। हालांकि हमें इस पूरे मुद्दे को समझना होगा, हमें भारतीय पक्ष से भी इस मुद्दे को समझना होगा, क्योंकि जब से यह बयान आया है Jack Dorsey के द्वारा, तब से काफी सारे ऐसे लोग जो Jack Dorsey के इस बयान का को कंडेम कर रहे हैं, उसकी आलोचना कर रहे हैं, वो काफी सारे Jack Dorsey के एंटी भारत पहले के ट्वीट्स और कुछ फोटोज, एक फोटो खासकर बड़ी वायरल हो रही है जिसमें स्मैश ब्राह्मणिकल पैट्रियार्की, मतलब स्मैश मतलब तोड़ दो ब्राह्मणिकल पैट्रियार्की को, मतलब जो ब्राह्मणवादी पितृसत्तात्मक समाज है इंडिया में उसको स्मैश कर दो, ऐसी काफी सारी इमेजेस भी वायरल हो रही है। हमारे लिए इस पूरे मुद्दे को समझना जरूरी है। इनफैक्ट आपके और मेरे लिए अगर आप upsc या किसी स्टेट पीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो भी, और एक आम भारतीय के नाते भी इस बात को जानना जरूरी हो जाता है कि क्या सरकारों द्वारा ऐसी डिमांड भी की जा सकती है किसी प्लेटफॉर्म से। Twitter तो एक इंटरमीडिएटरी प्लेटफॉर्म है ना, Twitter खुद के अकाउंट से तो इस बात को पोस्ट करा नहीं है उसने, ये तो Jack Dorsey ने स्टेटमेंट दिया है जिसका अब Twitter से कितना नाता है कितना नहीं है वो अपने आप में एक डिबेटेबल चीज है। खैर ये तो दिया भी यूट्यूब पे गया था बयान, एक यूट्यूब चैनल पे। लेकिन सवाल ये उठता है कि जैसे कोई कंटेंट या कोई ट्वीट पोस्ट किया गया, कोई हैशटैग Twitter पे चलाया गया, तो वो खुद हैशटैग Twitter ने तो चलाया नहीं है, उसको तो आप हम जैसे लोगों ने चलाया है। तो Twitter तो एक इंटरमीडिएटरी है, वो खुद कंटेंट नहीं बना रहे, राइट? उस पे तो लोग कंटेंट बना रहे हैं। जैसे यूट्यूब एक इंटरमीडिएटरी है, व्हाट्सएप है, Instagram है, Telegram है, ये इंटरमीडिएटरी प्लेटफॉर्म है। तो इन्होंने खुद ने तो कंटेंट क्रिएट किया नहीं है, बल्कि कंटेंट तो लोगों ने क्रिएट कराए। तो क्या जब ये खुद भी कंटेंट क्रिएट नहीं कर रहे, ये इंटरमीडिएटरी है, तो भी क्या इनको इंडियन IT का जो कानून है 2000 का और उसमें जो सेक्शन 69, क्या उससे इनको तब भी कंप्लाई करना पड़ेगा Twitter को या दूसरे प्लेटफॉर्म्स को? आप मेरी बात को समझ रहे हैं? आप मेरी बात को समझने का प्रयास कीजिए कि Twitter पे जो कंटेंट क्रिएट हो रहा है, जो हैशटैग चलाए जा रहा है, वो Twitter खुद तो कर नहीं रहा है, वो तो लोग कर रहे हैं, वो तो इंटरमीडिएटरी है जिसपे लोग कंटेंट क्रिएट कर रहे हैं। तो क्या भारत की सरकार के द्वारा ऐसी डिमांड भी करी जा सकती है और वो डिमांड लाजमी है कि नहीं है, और वो डिमांड क्या भारत के IT कानून के अंतर्गत आती भी कि नहीं? ये सवालों का जवाब हमें जानना काफी जरूरी हो जाता है। तो शुरू करते हैं आज की डिस्कशन को।
सबसे पहले आप लोगों को मैंने कॉन्टेक्स्ट में बताया कि Twitter के सीईओ का डिमांड खासकर उस पीरियड को इंडिकेट करता है जब भारत में फार्मर प्रोटेस्ट चल रहा था। अब इसका पूरा आप समझिए, इसमें इंडिया का पक्ष भी हमको समझना पड़ेगा और सरकार का पक्ष भी हमको समझना पड़ेगा। तो आप लोग जानते हो फार्मर प्रोटेस्ट के बारे में तीन कानून आए थे। 2020 की बात है, 2021 की बात है, सितंबर 2020 में स्पेसिफिकली भारत की संसद ने तीन कानूनों को पारित किया था, तीन फार्मर लॉज को, सितंबर 2020 की बात है। अब कई सारे लोगों ने इनको एंटी फार्मर लॉज बोला और इसका बड़ा विवाद हुआ था। इसी के चलते भारत में किसान विद्रोह की शुरुआत हुई जो एक साल चार महीने दो दिन तक चला था। एक साल चार महीने तक यह किसान विद्रोह चला था। इस किसान विद्रोह का एपिसेंटर पंजाब था। पंजाब में इसी विद्रोह के दौरान एक पर्सनैलिटी का राइज होता है जिसका नाम था दीप संधू, जिसने वारिस पंजाब दे नाम के ऑर्गेनाइजेशन को बिल्ड किया। ये वही वारिस पंजाब दे ऑर्गेनाइजेशन के ही के हेड दीप संधू हैं, जो कि पंजाब में काफी पॉपुलर कलाकार थे, जिन्होंने 26 जनवरी को रेड फोर्ट पे से इंडियन फ्लैग को हटा के खालिस्तानी फ्लैग को हटा लगाया था। और ये वारिस पंजाब दे ऑर्गेनाइजेशन वही ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें आगे दीप संधू की जब डेथ हो गई थी, उनकी हत्या हो गई थी, उसके बाद इसके हेड अमृतपाल सिंह बना, जिसने भारत में खालिस्तानी मूवमेंट को शुरू किया था। आपको मैं एक वीडियो के थ्रू खालिस्तानी मूवमेंट को ऑलरेडी समझा चुका हूं। तो पूरा मामला फार्म लॉस का यह है और किस तरीके से वारिस पंजाब दे ऑर्गेनाइजेशन बिल्ट होता है, दीप संधू पहले और बाद में अमृतपाल सिंह आते हैं, वो मैंने आपको बताया। फार्मर लॉस के जो प्रोटेस्ट हुए इस दौरान काफी सारी कैजुअलिटीज हुई, लोगों की मृत्यु हुई और कई सारे लोग घायल हुए। और इस दौरान एक ट्रेंड चलाया गया था, उस ट्रेंड का नाम भी मैं आप लोगों को बताता हूं, फार्मर जीनोसाइड बाय मोदी। इस तरह का ही कुछ वो हैशटैग था। आपको मैं स्पेसिफिकली उसका नाम भी बताता हूं। तो उसका नाम था मोदी प्लानिंग फार्मर जीनोसाइड, कि narendra modi के द्वारा जो किसान हैं उनका कत्लेआम प्लान किया जा रहा है। ये बात है 31 जनवरी के आसपास की 2021 में, जब Twitter पे ये हैशटैग चला। अब ये तो गवर्नमेंट का क्रिटिसिज्म, गवर्नमेंट की आलोचना लोकतंत्र का बहुत ही अभिन्न हिस्सा होती है, लेकिन इस प्रकार का हैशटैग ये तो देश में और आक्रोश का माहौल पैदा कर सकता था, लोगों को लड़वा सकता था। मोदी प्लानिंग फार्मर जीनोसाइड, 31 जनवरी 2021। जैसे ये हैशटैग ट्रेंड हुआ, भारत की सरकार ने Twitter से अपील करी कि वो ऐसे दो सौ सत्तावन यानी कि 257 Twitter अकाउंट्स को ब्लॉक कर दे जो इस हैशटैग को सपोर्ट कर रहे हैं, Modi planning farmer genocide. Modi के द्वारा फार्मर्स का कत्लेआम प्लान किया जा रहा है। ये Twitter ट्रेंड को ब्लॉक करने के लिए दो सौ सत्तावन, टू फिफ्टी सेवन Twitter accounts को ब्लॉक करने की डिमांड सरकार के द्वारा रखी गई। अब इसमें मैं बाद में आऊंगा कि Twitter को इससे कंप्लाई करना जरूरी भी है कि नहीं है। क्या भारतीय कानून में ऐसी एक पार्ट है, एक ऐसा भाग है जो दूसरे प्लेटफॉर्म्स को भारतीय कानून से बाध्य होने के लिए मजबूर कर देता है? इस पे आएंगे। Twitter ने ये 257 अकाउंट्स को ब्लॉक कर दिया जो इस हैशटैग को सपोर्ट कर रहे थे। 6 घंटे बाद Twitter ने इनको रीइंस्टेट कर दिया, पुनर्जीवित कर दिया, फ्री स्पीच का हवाला देके, भाषण की स्वतंत्रता का हवाला देके। अब भारतीय सरकार का इस पे रिएक्शन आना काफी लाजमी था। भारतीय सरकार ने वार्न किया, ये उस समय की बात है 2021 की, तब भी ये न्यूज चर्चा में रही थी। Twitter ban करके एक डिमांड भी चली थी। गवर्नमेंट ने Twitter को वार्न किया कि अगर आपने इनको दोबारा से रीस्टेट किया तो आपके ऊपर पेनल्टी होगी, आपके टॉप एग्जीक्यूटिव्स को नॉन कंप्लायंस के लिए 7 साल तक की जेल भी की जा सकती है। आप समझ रहे हैं पूरी बात को। फार्मर प्रोटेस्ट हो रहे थे, बढ़ रहे थे, उस दौरान ट्रेंड चला, प्रधानमंत्री कत्लेआम प्लान कर रहे, भारतीय सरकार ने Twitter से कंप्लाई करने को कहा, इन 257 अकाउंट्स को हटा दो, Twitter ने एक्सेप्ट करा, दोबारा से उनको चालू कर दिया, भारतीय सरकार ने वार्न किया। तो अभी तक तो सब कुछ ठीक दिखता है, अभी तक तो सब कुछ ठीक दिखता है। देखिए, अगर किसी भी प्रकार से अगर ये बात सच है जो Jack Dorsey कह रहे, until and unless the Indian government is asking, जब तक भारतीय सरकार ये मांग कर रही है कि आप ऐसे Twitter अकाउंट को ब्लॉक कर दो जो देश में नफरत फैला रहे, राइट, और देश में पब्लिक ऑर्डर को बिगाड़ रहे ना, अगर ये चलता हैशटैग ये तो लोक व्यवस्था को बिगाड़ते ही सही ना। तो as long as India Indian government was demanding this, जब तक भारतीय सरकार इसी बात के लिए डिमांड कर रही थी तब तक तो कोई दिक्कत नहीं है।
अब Jack Dorsey यदि किसी ऐसी डिमांड के बारे में भी बात कर रहे हैं जिसमें पब्लिक ओपिनियन जो कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म है उसको भी दबाने की बात की जा रही थी भारतीय सरकार के द्वारा, तो वो एक सेपरेट इशू है, वो मेरे और आपके डोमेन में अभी अवेलेबल नहीं है। वो तो Twitter ही जानता होगा या भारतीय सरकार ही जानती होगी। अब देखते हैं इस पे क्या इन्वेस्टिगेशन वगैरह होता है, तब न्यूज निकल के आती है। लेकिन जब तक भारतीय सरकार की डिमांड ये वाली थी इस हैशटैग को या उन अकाउंट को ले जाने की, पब्लिक ऑर्डर जो बिगाड़ सकते थे, तब तक तो ये डिमांड लाजमी थी। To that extent it was it was totally acceptable, क्योंकि वो तो पब्लिक ऑर्डर बिगाड़ती थी ना। लेकिन अगर डिमांड ऐसी थी कि पब्लिक ओपिनियन बने ही नहीं, फार्मर प्रोटेस्ट को जो कंस्ट्रक्टिव रूप में भी क्रिटिसाइज कर रहे हैं, अगर वो पूरी कंटेंट को हटाने की डिमांड थी तो वो टोटली गलत थी और वो लोकतंत्र के खिलाफ सरकार का एक षड्यंत्र था। वो अभी हमें पता नहीं है, पता लगेगा। सबसे पहले हमारे पास ये भी सवाल खड़ा उठता है, अब आप स्क्रीन पे देखेंगे, मैं कुछ टेक्निकल एक्सपेक्ट्स आपको बताऊंगा, काफी इंपॉर्टेंट है वो। तो जैसे कि हम बार बार आर्टिकल 19 की बात करते हैं, freedom of speech and expression की बात करते हैं, तो हम ये भी जाने कि क्या इस तरह के जो प्लेटफॉर्म्स होते हैं जैसे कि Twitter है, Instagram है, क्या सरकार इनसे डिमांड भी रख सकती है कंप्लाई करने के लिए? तो इसका आंसर है हाँ। जो इंडिया में IT act है, ठीक है, उसमें जो सेक्शन 66 ए है उसके तहत ये डिमांड करी जा सकती है। जो इंटरमीडिएटरी प्लेटफॉर्म है वो भी, उनको भी कंप्लाई करना पड़ेगा। आप लोग देख सकते हो कि जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट है, यहाँ पे वी नहीं वाई है, उसमें सरकार किसी भी इंटरमीडिएटरी प्लेटफॉर्म जैसे कि टेलीकॉम, जैसे कि नेटवर्क सर्विस, जैसे कि इंटरनेट सर्विस और वेब होस्टिंग, जैसे कि online payment auction site, online market places और उसके साथ साथ साइबर कैफेज और सर्च इंजन्स, और जैसे कि ये जो प्लेटफॉर्म्स होते हैं Twitter, Instagram, यूट्यूब वगैरह, ये खुद कंटेंट को क्रिएट नहीं कर रहे हैं, दूसरे लोग इस पे कंटेंट को क्रिएट कर रहे हैं, इसलिए इंटरमीडिएटरीज कहा जा रहा है इनको, इंटरमीडिएट मीडियरीज कहा जा रहा है इनको, ठीक है। ये खुद कंटेंट क्रिएट नहीं कर रहे हैं, लेकिन इनको भी IT act के तहत एम्बिट में आते हैं, इनको भारतीय कानून से कंप्लाई करना पड़ेगा, ऐसा लिखा हुआ है, ठीक है। किस किस मुद्दे पे ऐसा किया जा सकता है? अगर वो देश की सॉवरेनिटी और इंटीग्रिटी से रिलेटेड हो, अगर वो भारत की सिक्योरिटी से रिलेटेड हो, भारत के पब्लिक ऑर्डर से रिलेटेड हो। आप लोग ये चारों पांचों चीजों को पढ़ेंगे तो आपको भारत का आर्टिकल 19 याद आएगा। भाई भारत के आर्टिकल 19 में क्या है? Freedom of speech and expression है, अभिव्यक्ति और भाषण की स्वतंत्रता है। और freedom of speech and expression के साथ साथ right to peacefully assemble without arms, आप लोग शांतिप्रिय तरह से आंदोलन करो, इसका भी अधिकार है। भारत में तो आंदोलन करने का अधिकार ऑब्वियसली हो गई एक अधिकार के रूप में, एक मौलिक अधिकार के रूप में, क्योंकि देश को स्वतंत्रता ही आंदोलन के बदौलत मिली है, उसमें आंदोलनों को एक बहुत बड़ा रोल था। तो भारत में आप freedom of speech and expression article 19 के तहत है और उसके साथ साथ आंदोलन करने का अधिकार है। लेकिन freedom of speech and expression आपकी इस तरह की होना चाहिए कि वो पब्लिक ऑर्डर को डिस्ट्रॉय नहीं कर रही है, देश की सिक्योरिटी को खतरे में नहीं ला रही है। क्योंकि आर्टिकल 19 एक एब्सोल्यूट फंडामेंटल राइट नहीं है, ये एक सर्वोच्च मौलिक अधिकार नहीं है, इसमें रीजनेबल रेस्ट्रिक्शन लगते हैं, युक्तियुक्त निवर्तन लगते हैं। युक्तियुक्त निवर्तन का मतलब है आप अपने freedom of speech and expression को एक्सरसाइज कर सकते हो उस एक्सटेंट तक जब तक देश में पब्लिक ऑर्डर बिगड़ नहीं रहा है, देश खतरे में नहीं आ रहा है। अगर आपका freedom of speech and expression देश को खतरे में ला रहा है, देश के दूसरे देशों के साथ संबंध बिगाड़ रहा है, देश की अखंडता संप्रभुता को खतरे पे ला रहा है, राष्ट्रीय सुरक्षा को खतरे में ला रहा है, नेशनल सिक्योरिटी को खतरे में ला रहा है, तो ऐसा आप नहीं कर सकते। युक्ति युक्त निवर्तन रीजनेबल रेस्ट्रिक्शन के दायरे में चलना पड़ेगा। As long as you are under the ambit of reasonable restriction, you have the freedom of speech and expression. अगर वो दायरे को हम तोड़ने का प्रयास करते हैं तो फिर उसके लिए कानून है, तब हमारा मौलिक अधिकार काम नहीं करता है। और ये तो ठीक भी है। अगर मान लीजिए कोई एक न्यूज चैनल है, वो कंटेंट क्रिएट कर रहा है फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के तहत, और पता चला कि वो भारतीय बॉर्डर पे चला गया और भारतीय बॉर्डर पे जो प्लान करा जा रहा है आ, आ, उसको उसने लाइव स्ट्रीम कर दिया <laughs> और बोला जा रहा है कि मेरा फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है, तो देश की सुरक्षा जो है वो तो खतरे में आ जाएगी, तो ऐसा नहीं हो सकता। उसी तरीके से सेक्शन 69 जो है IT act का, I think मैंने उसको पहले 66 ए लिख दिया था इस स्लाइड में, आप देखेंगे, माफी चाहूंगा उसके लिए। 66 ए जो है हमारा IT act का, वो बताता है कि कंप्लायंस करना पड़ेगा किसी प्लेटफॉर्म को भी, जैसे Twitter वगैरह है उनको भी इससे कंप्लायंस करना पड़ेगा। तो भारतीय सरकार की डिमांड गलत डिमांड नहीं होगी इस केस में। जैसे अगर Modi planning farmer genocide hashtag चल रहा है, तो पब्लिक ऑर्डर को मेंटेन करने के लिए अगर हम उस Twitter अकाउंट को सस्पेंड करने की बात कर रहे हैं तो वो IT act के हिसाब से एक इलिजिटिमेट डिमांड नहीं है और Twitter को उस पर कंप्लाई करना पड़ेगा। आपको मेरी बात समझ में आई? Hate speech, rumour, inflammatory and provocative messages, अगर कुछ हेट स्पीच मतलब घृणा वाक्य किसी प्रकार की अफवाह फैलाने का प्रयास किया जाता है या चाइल्ड पोर्नोग्राफी वगैरह होती है तो डिमांड करी जा सकती है सरकार के द्वारा और प्लेटफॉर्म्स को कंप्लायंस करना होगा, तो ये डिमांड इलिजिटिमेट डिमांड नहीं थी। लेकिन जैसा कि मैंने आप लोगों को कहा कि as long as the demand of Indian government was under the ambit of removing such accounts और ट्वीट्स which were spreading hate, जब तक उस सीमा में डिमांड थी तब तक ठीक है। लेकिन सवाल ये उठता है क्या पूरे चौवन हजार या तिरपन हजार जो डिमांड की भारतीय सरकार ने Twitter से जनवरी 2022 से लेके, जब तो आंदोलन चल नहीं रहा था किसान आंदोलन, जनवरी 2022 से लेके जून 2022 के बीच में जो तिरपन हजार, फिफ्टी थ्री थाउजेंड या फिफ्टी फोर थाउजेंड रिक्वेस्ट या डिमांड गई Twitter प्लेटफॉर्म के पास भारतीय सरकार के द्वारा कि आप इन अकाउंट्स को या इन ट्वीट्स को टेक डाउन कर लो, क्या वो पूरी डिमांड ऐसी ही थी जो देश के लिए खतरा पैदा कर सकती थी, या कुछ ऐसी भी डिमांड सरकार के द्वारा टेक डाउन करने की अपील की गई जिसमें कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म हो रहा था? अगर कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म वाली डिमांड्स को टेक डाउन करने की डिमांड की गई तिरपन हजार में से, अभी मुझे उसका ब्रेकअप नहीं पता है, अभी वो पब्लिकली अवेलेबल नहीं है, मैं और रिसर्च करके उसको ढूंढने का प्रयास करता हूं, या उसका ब्रेकअप, हाँ हाँ, क्या उसका ब्रेकअप जानने के लिए भी हमें एक Twitter पे हैशटैग चलाना होगा, पता नहीं है। आप मुझे Twitter पे फॉलो कर सकते हैं, मैंने अपनी Twitter की डिटेल्स दे दी है, अभी उसके बारे में पता नहीं है। लेकिन अगर उन चौवन हजार तिरपन हजार डिमांड्स में से कुछ ऐसी डिमांड्स भी थी जो कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म, आलोचना के ऊपर आधारित थी, जो लोकतंत्र का अभिन्न हिस्सा होता है, ऐसे पोस्ट को टेक डाउन करने की डिमांड यदि करी गई है तो वो टोटली इलिजिटिमेट है, वो लोकतंत्र के लिए खतरा है। जैसे जैसे और डिटेल इस मुद्दे पे आएगी हम आप लोगों के साथ जरूर जुड़ेंगे। मेरा टेक इस पे अगर आप व्यक्तिगत रूप से पूछोगे, संतुलन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड है, बैलेंस। पर्सनल लाइफ में, प्रोफेशनल लाइफ में, एंटरप्रेन्योरशिप उद्यमिता में या पब्लिक डोमेन में, गवर्नमेंट की पॉलिसीज में, गवर्नमेंट के वाक्यों में संतुलन, बैलेंस बहुत जरूरी होता है। आर्टिकल 19 भी हमें संतुलन ही तो देता है, एक तरफ हमें बोलने की आजादी देता है, दूसरी तरफ देश की सिक्योरिटी को भी सुनिश्चित करता है, इंश्योर करता है। तो एक बैलेंस्ड अप्रोच उसमें है। तो उसी प्रकार का एक बैलेंस्ड अप्रोच होना चाहिए। यदि कोई डिमांड ऐसे प्लेटफॉर्म्स पे से कंटेंट हटाने की की जा रही है, जब तक वो देश की सिक्योरिटी और जो मैंने आपको बातें बताई उसके लिए खतरा है, तब तक वो चीजें ठीक हैं, ऐसी डिमांड करी जा सकती है। लेकिन अगर कोई कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म और पब्लिक ओपिनियन को ही दबाने की कोशिश की जा रही है तो फिर वो गलत है, वो लोकतंत्र का एंड है। भारतीय लोकतंत्र के ऊपर दूसरी भी काफी रिपोर्ट्स जो है वो प्रकाशित होती रहती हैं जो लोकतंत्र की स्थिति को ठीक नहीं बताती हैं। खैर, आपका इस पूरे मुद्दे पे क्या विचार है, आप लोगों से जानने का मुझे इंतजार रहेगा। बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो कमेंट सेक्शन में हमें बताइए और इस वीडियो को लाइक कीजिए, सब भारतीयों तक इसको शेयर भी कीजिए, क्योंकि काफी सारे लोगों को अभी भी इस मुद्दे को लेके भ्रम है कि एक्चुअल चीज क्या है। धन्यवाद, जय हिंद।